दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी खाद के बारे में जिसको अगर आप अपनी फूल गोभी की फसल में अप्लाई करते हैं तो इससे आपकी जो फूल गोभी है उसका जो फूल है उसकी क्वालिटी आपको काफ़ी शानदार मिलेगी। यानी इससे आपकी फूल गोभी के फूल की क्वालिटी में काफ़ी हद तक सुधार होगा, फूल का वजन अच्छे से बढ़ेगा और इससे आपका जो फूल है वो एकदम वाइट और गुंबद आकार का आपको इससे फूल मिल जाता है, जिससे मार्केट वैल्यू आपके फूल की कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है। यानी इससे आपके फूल की जो मंडी में डिमांड है वो काफ़ी हद तक इससे बढ़ जाती है, मार्केट वैल्यू आपको इससे काफ़ी अच्छी मिल जाती है। अगर फूल की क्वालिटी सही नहीं होगी, पौधा चाहे कितनी भी ग्रोथ कर ले, फूल गोभी आपकी कितनी भी अच्छी हो, लेकिन अगर फूल आपको अच्छा नहीं मिला तो मार्केट वैल्यू आपको अच्छी नहीं मिलेगी। और दोस्तों, कई बार तो हमारी गोभी का जो फूल है वो इतना ख़राब या डिफेक्ट हो जाता है कि मार्केट में उसको कोई ख़रीदना भी पसंद नहीं करता है। जहाँ पर और फूल गोभी तीस पैंतीस रुपये के जी तक बिकती है, अगर हमारी क्वालिटी सही नहीं है फूल की तो उसको कोई आठ दस रुपये के जी के हिसाब से भी नहीं खरीदता है। और ये सब होता है अगर आपकी फसल में पोषक तत्वों की कमी है, ठीक से आपने Fertigation वगैरह नहीं किया है तो आपके फूल की क्वालिटी आपको सही नहीं मिलती है। तो आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। कंप्लीट जानकारी इस खाद के बारे में आपको मिलने वाली है, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरेश और आप देख रहे हैं Khet kisan jhunjhunu. तो चलिए दोस्तों, शुरुआत कर लेते हैं कि आपको यहाँ पर आपकी जो फूल गोभी है उसमें कौन सी खाद अप्लाई करनी है, कौन सी अवस्था में करनी है और कितनी मात्रा में करनी है, डिटेल से जानते हैं। तो आपने कई बार नोटिस किया होगा, चाहे आप किसी भी तरह की सब्जियों की खेती करें, जैसे ही आपकी फसल फ्रूटिंग अवस्था में आती है, फल बनने उसमें शुरू होते हैं, उस समय क्या देखा जाता है, या तो उसमें फ्रूटिंग कम लगती है, यानी फूल तो काफ़ी संख्या में आ रहे हैं लेकिन फल नहीं बन रहे हैं उसमें, इस तरह की समस्याएं देखी जाती हैं, या फिर फलों का उसमें वजन नहीं बढ़ रहा है, फल काफ़ी छोटे-छोटे आकार के आपको देखने को मिलते हैं, और या फिर जो फलों का साइज है वो आपको ठीक से उससे नहीं मिल पाता है। और दोस्तों यही सब आपको अपनी फूल गोभी की फसल में देखने को मिलता है। जैसे ही उसमें फूल बनने स्टार्ट होते हैं तो वो छोटी अवस्था में ही जो है मैच्योर होना शुरू हो जाते हैं, यानी आकार उनका ठीक से नहीं बढ़ पाता है। छोटी सी अवस्था में ही वो पत्तों से बाहर निकल जाते हैं और पत्तों के बाहर में निकलने के बाद में क्या होता है, उनका जो कलर होता है वो डिफेक्ट हो जाता है और कई बार तो फूल पीले होकर और उसके ऊपर पीले पीले आकार के धब्बे बन जाते हैं। इस तरह की समस्या आपको देखने को मिलती है। तो आपको क्या करना है, जैसे ही आपकी फूल गोभी की फसल में फल बनने स्टार्ट हो, यानी कि फूल बनना स्टार्ट हो, उसी अवस्था में जो है आपको यहाँ पर Fertigation कर देना है। Fertigation में आपको कान में लेना है npk जीरो बावन चौंतीस, यानी कि दोस्तों मोनोपोटेशियम फॉस्फेट। ये Fertigation करने के बाद में आपको अपने फूलों की क्वालिटी में तो सुधार देखने को मिलेगा ही, साथ ही इसमें फूलों की साइज में भी वृद्धि होती है, यानी कि इससे फूल का वजन भी आपको बढ़ता हुआ मिलेगा।
और साथ ही दोस्तों इसके और भी बहुत सारे फायदे हैं। ये मिट्टी यानी ज़मीन के अंदर मौजूद सॉल्ट यानी खारेपन की मात्रा को कम करता है, यानी फूल के ऊपर जो ब्राउन कलर के धब्बे हो जाते हैं उनको भी अच्छी तरह से कंट्रोल कर लेता है। और साथ ही दोस्तों कई बार आपने देखा होगा कि आपकी जो ड्रिप लाइन है वो कभी कई बार जो चौक हो जाती है सॉल्ट की वजह से, तो ये उसको भी अच्छी तरह से रिपेयर करने का कार्य करता है, यानी वो भी आपकी इससे ठीक हो जाती है। तो दोस्तों जैसे ही फूल गोभी की फसल में फूल बनने स्टार्ट हो जाएँ, यानी कि जैसे ही आपको छोटे-छोटे फूल दिखने शुरू हो जाएं, उसी अवस्था में आपको npk 05234 का Fertigation कर देना है। ये Fertigation आप ड्रिप की सहायता से भी कर सकते हैं, ड्रेंचिंग की सहायता से भी कर सकते हैं और Spray के माध्यम से भी कर सकते हैं। अगर आप ये Fertigation ड्रिप की सहायता से कर रहे हैं या ड्रेंचिंग की सहायता से कर रहे हैं तो आपको दोस्तों इसकी खुराक रखनी है एक से लेकर डेढ़ के जी प्रति एकड़ के हिसाब से आपको ड्रिप के माध्यम से देना है। और अगर आप यही खाद जो है Spray के माध्यम से दे रहे हैं तो 70 से 80 ग्राम प्रति 15 लीटर Spray टैंक के हिसाब से आपको इसका Spray कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप अपनी गोभी की फसल में ये Fertigation या ये Spray करते हैं npk 05234 का, उसके बाद में आपकी फूल गोभी के जो फूल हैं उनके साइज में भी वृद्धि देखने को मिलेगी, यानी कि उत्पादन की जो गुणवत्ता है उसमें भी काफ़ी सुधार होगा और एकदम व्हाइट और गुंबद आकार का इससे आपको फल मिल जाता है, यानी कि इससे आपको काफ़ी अच्छा उत्पादन देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप अपनी फूल गोभी की फसल में अच्छा उत्पादन देखना चाहते हैं तो फ्रूटिंग की अवस्था में आपको npk 05234 का Fertigation कर देना है। तो आज का वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।